आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel online panchayat में। दोस्तों, आप सभी को पता ही है मेरे YouTube channel online panchayat है और दोस्तों आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो और प्रत्येक नए अपडेट की जानकारी प्राप्त होती रहे। दोस्तों आज आ, हम स्टार्ट करने जा रहे हैं लोक सेवा प्रबंधन, ठीक है, M P E district dot G O V dot in. जैसा कि दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट आ भी रही थी कि सर लोक सेवा प्रबंधन पर जो वीडियो बनाए, तो दोस्तों आज से हम लोक सेवा प्रबंधन की सीरीज़ भी स्टार्ट कर रहे हैं। तो बाकी पोर्टल्स पर तो मैं जिससे आपको वीडियो पोस्ट करके बताता ही रहता हूं, वो तो बताता ही रहूँगा। अब दोस्तों लोक सेवा प्रबंधन के अंतर्गत जो जो सुविधाएं हम घर बैठे अपने मोबाइल या कंप्यूटर से ले सकते हैं, वह सभी आपको सुविधाएं मैं इस पोर्टल के माध्यम से बताने जा रहा हूं। अब एक लोक सेवा प्रबंधन की पूरी सीरीज चलेगी दोस्तों वीडियो की, जिससे आपको हर एक आवेदन और हर एक छोटी छोटी चीज़ के बारे में भी जानकारी प्राप्त होती रहे, रहेगी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आज हम पहले से सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि इसे ओपन कैसे करना है। दोस्तों हम सीधे डाल सकते हैं हमारे गूगल पर या फिर यूआरएल में M P E district dot G O V dot in. जैसे ही हम ये डालेंगे तो हमारे सामने यह होम पेज आ जाएगा दोस्तों। इसके बाद यहाँ लिखा रहेगा लोक सेवा प्रबंधन जैसे मध्य प्रदेश। ठीक है, अब दोस्तों हम इसमें सबसे पहला आज सीखते हैं कि हम इसमें स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र के लिए किस किस प्रकार से अप्लाई कर सकें। ठीक है, स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र। ठीक है दोस्तों, चलिए हम सामान्य प्रशासन विभाग स्थानीय निवास प्रमाण पत्र ई के वाई सी यहाँ हम क्लिक करते हैं। चलिए ये हमने क्लिक कर दिया है। इसका दोस्तों यहाँ आ गया सिटीजन लॉगिन मोबाइल नंबर और सुरक्षा कैप्चा। तो ये सुरक्षा कैप्चा यहाँ डालेंगे और हम अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालेंगे। उस पर गेट ओटीपी क्लिक करेंगे तो ओटीपी आएगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ये देखिए दोस्तों इस तरह से जाएगा citizen login, enter one time password OTP. यहाँ ओटीपी डालना है, फिर वेरीफाई पर हमने क्लिक करना है। ये देखिए दोस्तों जैसे हम वेरीफाई करेंगे तो हमारे सामने यह स्क्रीन आ जाएगी। विषय 6.1 कानूनी बाध्यता के कारण स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र जारी करना। ठीक है दोस्तों, यहाँ आधार नंबर में डालना है। आधार नंबर जैसे ही डालेंगे उसका गेट ओटीपी करेंगे तो हमारा जो आधार नंबर से जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, जब हमने आधार नंबर रजिस्टर कराया था, रजिस्टर कराया या अपडेट कराया था, उस समय हमने जो मोबाइल नंबर लिंक कराया है उस पर यहाँ पर ओटीपी आएगा। चलिए सबका आधार नंबर वेरीफाई होगा, कुछ जानकारी बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर भरी हुई आ जाएंगी। ठीक है दोस्तों, तो इसमें दोस्तों ये याद रखिएगा जब आप सबसे शुरू में भी लॉगिन करें तो आप वही मोबाइल नंबर डालें जो आपके आधार नंबर से जुड़ा हुआ है। ठीक है, उसके बाद ही आगे प्रोसेस करें, जिससे आगे भी आपको जब आधार वेरिफिकेशन करेंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो दोस्तों हमने आधार वेरिफिकेशन जैसे ही हमारा वेरीफाइड हुआ आधार वेरीफाइड, तो यहाँ से आवेदक की जानकारी हो जाएगी, आवेदक का नाम आ जाएगा, लिंग आ जाएगा, व्यवसाय आप सेलेक्ट कर लें, आवेदक के पिता का नाम आ जाएगा, मोबाइल नंबर आपका जो आधार से लिंक है वो आ जाएगा। ईमेल आप लिख सकते हैं, आवेदक का पता आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों, इसके बाद दोस्तों जन्मतिथि आपको भरनी है। आप अब यहाँ कैलेंडर ओपन हो जाएगा, आप जन्मतिथि फिल कर दें। वर्ग जिस जाति में आते हैं आप, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, इसमें वो लिख दें। क्या आप गरीबी रेखा के नीचे आते हैं? यदि आते हैं तो हाँ, नहीं तो नहीं। आवेदक की माता का नाम आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पर। व्हाट्सएप मोबाइल नंबर दोस्तों, इसमें क्या होगा, व्हाट्सएप मोबाइल नंबर देने से अच्छा है कि सारी जानकारी आपके व्हाट्सएप मोबाइल नंबर पर भी मिलती रहेगी। ठीक है, क्या आप शिक्षित हैं तो यहाँ आप हाँ या नहीं जो भी आप लिखना चाहें वो सेलेक्ट कर लें। इसका दोस्तों जो ऑप्शन आएगा वो आपके एड्रेस का आएगा, जिला, जिला आप चुन लें, तहसील, क्षेत्र, शहरी ग्रामीण जो है वो चुन लें, ग्राम शहर चुन ले, वार्ड चुन लें, मकान नंबर, मोहल्ला और पिन कोड लिख दें। इसका सेव एंड कंटिन्यू करें। चलिए मैं ये फिल करता हूँ। इसका दोस्तों यहाँ पूछें कि आप विवाहित हैं, इसे हम क्लिक कर देते हैं हाँ पर, और यदि नहीं है तो नहीं पर। स्थायी निवास की पात्रता, यदि विवाहित हैं तो पति या पत्नी का नाम लिखना पड़ेगा, ठीक, और आयु वर्ष में लिखनी पड़ेगी। इसके बाद दोस्तों स्थायी निवास की पात्रता किस मापदंड को पूरा करते हैं, हम यहाँ क्लिक कर कर जो ऑप्शंस हमारे लिए सही हैं वो हमें क्लिक करना है। इसमें कई सारे ऑप्शंस आएंगे जिसमें आपको बता देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, पहला आवेदक मध्य प्रदेश में पैदा हुआ हो तथा मध्य प्रदेश राज्य में स्थित किसी भी शिक्षण संस्थान में निरंतर कम से कम तीन वर्ष तक पढ़ा हो। आवेदक मध्य प्रदेश में पिछले दस वर्ष से निरंतर निवासरत हो और मध्य प्रदेश में अचल संपत्ति धारित करता हो, उद्योग व्यापार ये। आवेदक राज्य शासन का सेवारत या सेवानिवृत्त शासकीय सेवक हो। आवेदक मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत स्थापित संस्था, निगम, मंडल, आयोग का सेवारत सेवानिवृत्त कर्मचारी हो। आवेदक केंद्र शासन का मध्य प्रदेश की सीमा में दस वर्ष से सेवारित सेवारत शासकीय सेवक हो। ऐसे ही दोस्तों और भी कंडीशंस यहाँ लिखी हुई हैं, आप जिसके अंतर्गत आते हैं वो लिख दें। ऐसे मेरे जो आवेदन भर रहा हूँ इसमें पहला ही है तो पहला ही मैं लिख देता हूँ आवेदक मध्य प्रदेश में पैदा हुआ हो, ठीक है, ये लिख देंगे दोस्तों। इसके बाद नीचे है दोस्तों आवश्यक दस्तावेज। मुझे इस तथ्य का पूर्ण जानकारी है, ज्ञान या जानकारी कि शपथ पत्र में असत्य तथा वर्णित करना, असत्य तथ्य वर्णित करना भारतीय दंड संहिता आईपीसी की धारा एक सौ तिरानवे के अधीन तीन वर्ष तक के कारावास एवं अर्थदंड से दंडनीय है। ठीक है दोस्तों, ये है। इसके बाद दोस्तों हमें जानकारी बिल्कुल सही सही बनना है दोस्तों, ठीक है। इसके बाद यहाँ लिखा आवेदक का शपथ पत्र जिसमें आवश्यक मापदंडों में से किसी एक अथवा अधिक की पूर्ति का उल्लेख हो, आवेदक द्वारा स्वप्रमाणित। शपथ पत्र हम ऑनलाइन बनाने की टिक करना है, तो ये क्या करना है, यहाँ टिक करना है, तो हमारा शपथ पत्र ऑनलाइन भी जनरेट हो जाएगा। ठीक है, चलिए मैं क्लिक करता हूँ। ये देखिए दोस्तों, स्थानीय निवासी हेतु स्वप्रमाणित घोषणा पत्र, यहाँ आपका ऑनलाइन घोषणा पत्र जारी हो जाएगा। आपको फिर नीचे देखना है सब जानकारी सही है, तो उसके बाद हमें नीचे सही पर क्लिक करना है। ये देखिए, देखिए मैं बताता हूँ।
इसके बाद दोस्तों आवेदक को उसकी जानकारी के आधार पर शपथ पत्र दिखाया गया और वह शपथ पत्र संतुष्ट है तो हम हाँ पर क्लिक कर देंगे। ठीक है, इसके बाद दोस्तों आवेदक का छाया क्षेत्र JPG file maximum max size चौदह के बी, चौदह के बी से कम आ, कम ही होना चाहिए। हमारी फ़ोटो जो है, फ़ोटो को स्कैन करके हमें यहाँ चूज़ फाइल करके सेलेक्ट करके डालना है। ठीक है, चलिए मैं करता हूँ। उसके बाद आखिरी ऑप्शन आया, क्या आप कुरियर के द्वारा सर्टिफिकेट चाहते हैं, चाहते हैं शुल्क रुपीज़ पचास रुपये। ठीक है, तो यहाँ हम यस या नो करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह हम अपनी फाइल चूज़ कर लेंगे जेपीजी फॉर्मेट, और वो भी चौदह के बी से कम। ठीक है, ये हमारी पासपोर्ट साइज फ़ोटो हमने अपलोड कर दी। नीचे लिखा है कि आप कोरियर के द्वारा सर्टिफिकेट चाहते हैं अपने घर पर, शुल्क रुपीज़ पचास रुपये, पचास रुपये का शुल्क रहेगा। तो हम यहाँ पर हाँ सेलेक्ट कर देंगे, हमारे घर पर कोरियर से जो है mulniwasi प्रमाण पत्र आ जाएगा और फिर सबमिट पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों कहीं कहीं ये कोरियर द्वारा सर्टिफिकेट अलाउ नहीं भी होता, नहीं भी जाता है, तो हम नहीं पर क्लिक कर देंगे, फिर सबमिट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको एक पावती मिल जाएगी, रजिस्ट्रेशन नंबर आपका मिल जाएगा, आवेदक का नाम आपका नाम हो जाएगा, आवेदक के पिता पति का नाम, आवेदक की माता का नाम, आवेदक का पता, सेवा का नाम और टारगेट डेट, डेट कि कब तक आपको ये जो आवेदन पत्र, जो आपने आवेदन किया है mulniwasi प्रमाण पत्र के लिए, कब तक आपको यह प्राप्त हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से ये पूरी प्रोसेस थी। इसके बाद दोस्तों हमारा प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म कर सकते हैं, हमारे प्रिंट करके या तो पीडीएफ पे मोबाइल कंप्यूटर रख सकते हैं या प्रिंटर से प्रिंट भी ले सकते हैं और प्रिंट एक्नॉलेजमेंट भी ले सकते हैं, जो हमारे पावती की रसीद है ये भी प्रिंट करके हमारे पास सेव रख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये पूरा आवेदन आपके जो नज़दीक की जो तहसील है वहाँ पहुँच जाता है और सात कार्य दिवस, सात कार्य दिवस के अंदर आपको प्राप्त हो जाता है। ठीक है, तो चलिए प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म कर लेते हैं और प्रिंट एक्नॉलेजमेंट कर लेते हैं। अच्छा दोस्तों, मैं यहाँ आपको एक बात बता देता हूँ कि यह जो सेवा है mulniwasi प्रमाण पत्र की, यह पूर्णतः निःशुल्क है और सभी वर्गों के लिए, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, किसी भी वर्ग समुदाय के लोग हों, सभी के लिए यह सेवा निःशुल्क है। ठीक है, तो यदि हम कोरियर से बुलाते हैं तो पचास रुपये है, बाकी हम online निकाल लेते हैं, हमको online मिल जाए, हमारे लिए कोई शुल्क नहीं है। ठीक है, तो यहाँ से हम प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म कर लेंगे पीडीएफ रूप में, उसको प्रिंट लेकर सेव भी कर सकते हैं और प्रिंट लेकर अपने पास रख सकते हैं। और प्रिंट एक्नॉलेजमेंट, एक्नॉलेजमेंट में आपको यह भी दिख जाएगा दोस्तों कि इसमें कोई भी किसी भी तरह का कोई शुल्क नहीं है। ठीक है, तो दोस्तों ये देखिए दोस्तों, मैं आपको रसीद का बता देता हूँ जो हमने एक्नॉलेजमेंट अभी प्रिंट किया है, तो इस तरह से रहेगा दोस्तों। और सिटीजन शुल्क भी जीरो है, ई गवर्नेंस शुल्क भी जीरो है और योग जीरो, टोटल जीरो, पूरा जीरो लिखा है दोस्तों। यह सेवा सभी वर्गों के लिए निःशुल्क है। ठीक है।
तो दोस्तों यह पूरी प्रोसेस थी ऑनलाइन जो हमारा mulniwasi प्रमाण पत्र, स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र अप्लाई करने की। पूरा आवेदन हमने ऑनलाइन भरा और हमने जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप प्रिंट प्रिंट करी और हमारा आवेदन भी प्रिंट करके रख लिया। ठीक है दोस्तों, अब यहीं से हम स्टेटस भी चेक कर सकेंगे। वह मैं आपको अगले वीडियो में करके बताऊँगा किस तरह से हम अपना आवेदन खोजें, हमारा आवेदन कहाँ तक पहुँचा है, क्या हुआ है, अभी तक क्या स्थिति है, वो मैं आपको इसके अगले वीडियो में दिखाऊँगा। तो दोस्तों हमारा आज से लोक सेवा प्रबंधन का जो पोर्टल है इसकी सीरीज़ शुरू हो गई है। अब मैं आपको इससे जानकारी, इससे संबंधित हर जो प्रमाण पत्र हैं या जो भी सेवाएं हैं दोस्तों जो मिलती हैं हमें ऑनलाइन घर बैठे अपने मोबाइल या कंप्यूटर से हम अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए मैं इस पर वीडियो बनाकर आपको पोस्ट करते रहूँगा। ठीक है दोस्तों, इसके लिए आप मेरे साथ बने जरूर रहिए। आप सभी को पता ही है मेरे यूट्यूब चैनल online panchayat है, और दोस्तों आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो और प्रत्येक नए अपडेट की जानकारी प्राप्त होती रहे। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।